Hello everyone, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी की एडमिट कार्ड आ चुकी है। आई रिपीट, एडमिट कार्ड आ चुकी है। ध्यान से आप लोगों को सारी चीज़ें देखनी है। वेबसाइट से आप जाओगे वहाँ पे आपको ये शो नहीं करेगा, तो ये नई वेबसाइट इन्होंने बनाई है, यहाँ से देख लीजिए। वेबसाइट का एड्रेस मैं आपको दिखा देता हूँ, AEES डॉट फॉर्म, उसके बाद F L I X dot in पर आपको जाना है। वेबसाइट मैंने यहाँ पे सर्कल कर दिया है और लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पर मैंने दे दिया है। नीचे कमेंट बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा। देख लेते हैं वन बाय वन। सारे एडमिट कार्ड रिलीज नहीं किए गए हैं, ध्यान से समझ लीजिएगा सारे चीज़ों को, उसके बाद ही आप यहाँ से जो है वीडियो को छोड़कर वापस जाइएगा। आपको पहले बता दूं, अगर आप आखिरी समय में तैयारी करना चाहते हो, आई रिपीट, आखिरी समय में तैयारी करना चाहते हो तो 99 में एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी के प्रीवियस ईयर पेपर साथ में मेरे हैंड रिटन नोट्स एक्वायर कर सकते हो। Your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर दीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh, वहाँ से जो है आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। जिन्हें लेना हो वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए नीचे आते हैं। नीचे यहाँ से देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई है। देखिए फिलिंग ऑनलाइन, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन हो रहा था वो तेईस पाँच से हो रहा था और लास्ट डेट जो था वो बारह छः को था। और डेट जो आई हुई है ना सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की, तो पीजीटी, टीजीटी और लाइब्रेरियन की पोस्ट के लिए इन्होंने जो है डेट भी अनाउंस कर दी है। 21 से 22 दिसंबर को एग्ज़ाम लिया जाएगा। पीजीटी के लिए देखिए यहाँ से पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की एडमिट कार्ड को रिलीज कर दिया गया है, टीजीटी वाले को भी रिलीज कर दिया गया है, लाइब्रेरियन के लिए भी रिक्रूटमेंट के लिए जो है एडमिट कार्ड को रिलीज कर दिया गया है। प्राइमरी टीचर म्यूजिक का हो या फिर जो नर्सरी टीचर होते हैं उनके लिए अभी तक अनाउंसमेंट नहीं करी गई है, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। सपोज़ कर लो आप टीजीटी या पीजीटी वाले हो और आपका एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड हो पा रहा है, तो ऐसे में आपको जो मैंने ईमेल आईडी बताई थी एक बार और यहाँ से देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर दीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. Video को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.